तामिया के जंगल में इस्टेट हाइवे पर गेस सिलेंडर से भरा एक ट्रक तीन दिन से खड़ा हुआ है जिसमें लगबग 515 सिलेंडर भरे हुए है लेकिन इस सिलेंडर की ना तो कोई मोटर माली को फिक्र है और ना ही गेस प्लांट वालों को हला कि गेस प्लांट महच 25 किलोमेटर दूर है फिर भी गेस से भरे ट्रक जो की तीन दिन से खराब खड़ा हुआ है उसकी सुद लेने वाला कोई नहीं है देखा जाये तो आए दिन अनफिट ट्रक स्टेट हाइवे पर खड़े रहते है जिससे कभी भी बड़ा हासा हो सकता ह वही ट्रक ड्राइवर ने बताया कि ट्रक के एक भी टायर सही नहीं है अगर टायर फट गया तो गाड़ी में आग भी लग सकती है लेकिन मोटर मालिक को इनकी ना तो कोई फिक्र है और ना ही प्रशाशन इन अनफिट गाड़ीयों की रोक्ताम के लिए कोई मोहिम चला रह अब इसमें आवाज आगया काय में आया एंजिन में यहां पर और अभी तक यह पूरा गया और गया वरी हुई फरी हुई यह और पर गया अब बहुत को भुद्ध के लिए और यह गाड़ी मतलब यह लंबी दिख रही है क्या इसको यह मतलब बढ़ाया गया क्या पहले से बढ़ी हुई अच्छा तो यह गाड़ी कंपनी के तरफ से बढ़ी हुई नहीं इसे बढ़ाया गया है क्या हुआ पताई है बढ़ाया अब बढ़ाया मतलब यह कंपनी के तरफ से बढ़ी हुई नहीं थी तरफ से बढ़ाया अच्छा यह गाड़ी की लंबाई बढ़ायी गई अभी कितने सेलेंडर यहां भरे हुए इसमें बढ़े हुए पांसुपंद्रा पांसुपंद्रा सेलेंडर है और यह यदि मानलो कोई धोका हो जाए कुछ यह गाड़ी में या सजाए अपन तो गए ना मैं तो मुझे तो अंदर ही रहना ना मैं तो जाओं गई तो बतल दुरगटना जाने की फूरा जो हम लेके बार उत लेके चल रह पांसुपंद्रा पांसुपंद्रा आज तारीक कितनी है आज 12 होगी यहने दो दिन से सेलेंडर भरा हुआ गाली खड़ी हुए और अभी तक कुछ ने हुआ तो इसकी रिपोर्ट सिरिफ आप अपने सेठ को दिये हैं क्या ने कर दो दिए मैंजर को दे दिए अपने अपन